दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, बिहार में वार्ड सदस्यों के लिए बड़ी खुशखबरी। नीतीश सरकार ने मेंटेनेंस के लिए हर महीने पाँच हजार रुपये देने का किया ऐलान। जी हां, सूबे के वार्ड सदस्यों के लिए एक खुशखबरी है। नीतीश सरकार ने वार्ड सदस्यों के लिए बड़ा ऐलान किया है। राज्य सरकार ने हर महीने वार्ड सदस्यों को लगभग पाँच हजार रुपये मेंटेनेंस कार्य के लिए देने का ऐलान कर दिया है। सीएम की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में इस प्रस्ताव पर मुहर लग गई है। मंत्री सम्राट चौधरी ने बताया कि सरकार के इस निर्णय से मेंटेनेंस कार्य में लगे लोगों को दो हजार रुपये हर महीने दिए जाएंगे और बाकी के दो हजार रुपये का उपयोग जलापूर्ति योजनाओं के रखरखाव में किया जाएगा। सम्राट चौधरी ने कहा कि नल जल योजना के मेंटेनेंस कार्य के लिए यह पैसे दिए जाएंगे। पंद्रहवें वित्त आयोग से वार्ड सदस्यों को दो हजार रुपये दिए जाएंगे। इन पैसों से गांव के विकास में मदद मिलेगी। अगली बड़ी खबर, पारस और प्रिंस समेत पांच सांसद एलजेपी से बाहर किए गए। चिराग ने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में किया ऐलान। जी हां, लोक जनशक्ति पार्टी के अंदर चल रहे सियासी उठक-पटक के बीच इस वक्त की बड़ी खबर दिल्ली से आ रही है। चिराग पासवान के खिलाफ बगावत करने वाले उनके चाचा पशुपति कुमार पारस और चचेरे भाई प्रिंस राज के साथ साथ तीन अन्य सांसदों को पार्टी ने बाहर का रास्ता दिखा दिया है। राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने एलजेपी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक के दौरान इसकी घोषणा की। आपको बता दें कि पांच सांसदों को पार्टी ने बाहर का रास्ता दिखाते हुए निष्कासित कर दिया है। इन सब के ऊपर पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल रहने और राष्ट्रीय नेतृत्व के खिलाफ साजिश करने का दोषी पाते हुए कार्रवाई की गई है। अगली बड़ी खबर, चिराग पासवान का सनसनीखेज पत्र। रामविलास जब आईसीयू में भर्ती थे तभी पारस रच रहे थे साजिश। श्राद्ध के लिए भी 25 लाख रुपए मांगे गए थे। जी हां, लोजपा में चिड़े घमासान पर आखिरकार चिराग पासवान के सब्र का बांध टूट गया। चिराग पासवान ने कल ट्विटर पर लिखा कि उन्होंने पार्टी अपने परिवार को साथ रखने के लिए किए कोशिश के लेकिन असफल रहे। उन्होंने 29 मार्च को लिखे गए पत्र भी सार्वजनिक कर दिया है। पारस को लिखे गए इस पत्र में सनसनीखेज बातें लिखी गई है। पत्र के मुताबिक जब रामविलास पासवान आईसीयू में भर्ती थे तभी पारस साजिश रच रहे थे। रामविलास पासवान के निधन के बाद श्राद्ध के लिए भी चिराग की मां को 25 लाख रुपए देने पड़े। पारस ने अपने पास से एक चवन्नी तक नहीं निकाली। आगे चिराग पासवान ने ट्विटर पर लिखा कि पार्टी मां के समान है और पारस को मां के साथ धोखा नहीं करना चाहिए।
अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड इंटर एडमिशन 2021 19 जून से करे आवेदन, बीएसईबी ने जारी की गाइडलाइन। जी हां, बिहार बोर्ड के इंटर एडमिशन प्रक्रिया का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। राज्य के इंटर स्कूल और कॉलेजों में एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 19 जून 2021 से शुरू होगी। इच्छुक छात्र 28 जून 2021 तक O F S S Bihar dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। बोर्ड ने कहा कि छात्र किसी भी विद्यालय का विकल्प चुनने से पहले वहां की पिछले साल की कटअप जरूर देख ले। पिछले साल की कटअप देखकर ही स्कूल की प्राथमिकता का चयन करें। बिहार बोर्ड ने एडमिशन की पूरी गाइडलाइन भी जारी कर दी है। बोर्ड ने कहा कि इंटरमीडिएट में एक बार सत्रह लाख दो हजार सीटों पर एडमिशन लिया जाएगा। साथ ही आपको बता दें कि बिहार बोर्ड के अलावा सीबीएसई, आईसीएसई एवं अन्य बोर्ड के उत्तीर्ण विद्यार्थियों को भी ऑनलाइन आवेदन देने के लिए अवसर प्रदान किया जाएगा। चूँकि सीबीएसई, आईसीएसई बोर्ड के मैट्रिक कक्षा का रिजल्ट जारी नहीं हुआ है, ऐसे में जब भी इन दोनों बोर्डों को विद्यार्थियों का परीक्षा फल जारी किया जाएगा तब इन्हें आवेदन करने का अवसर दिया जाएगा। बिहार में सक्रिय हुआ मानसून, 19 जून तक रुक रुक कर होगी बारिश, वज्रपात की भी आशंका, जान माल का हो सकता है नुकसान। जी हाँ, पूरे बिहार में मानसून पूरी तरह सक्रिय हो गया है। 19 जून तक पटना सहित राज्य के अधिकतर हिस्सों में कहीं मूसलाधार तो कहीं मध्यम बारिश होगी। इस दौरान वज्रपात की भी आशंका है। इसको लेकर मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है। इसके अलावा उत्तर पश्चिम बिहार के जिले पश्चिम चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण और गोपालगंज में 16 जून यानी आज से भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है। वहीं दक्षिण मध्य बिहार के जिले पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय व लखीसराय सहित विभिन्न जिलों में अधिकतर स्थानों पर मेघ गर्जन के साथ बारिश होगी। साथ ही आकाशीय बिजली गिर सकती है। इसको लेकर मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट यानी सतर्क रहने की चेतावनी जारी की है। अगली बड़ी खबर, बिहार के बाढ़ग्रस्त इलाकों में चलेगा फ्लोटिंग हॉस्पिटल, नाव पर होगा मरीजों का इलाज। जी हाँ, राज्य में मानसून के प्रवेश के साथ ही स्वास्थ्य विभाग द्वारा संभावित बाढ़ की तैयारियां पूरी कर ली गई है। विभाग द्वारा राज्य की बाढ़ पीड़ित आबादी को इलाज उपलब्ध कराने के लिए नावों पर अस्पताल की स्थापना कराई गई है। सड़क संपर्क टूट जाने की स्थिति में नौका औषधालय बाढ़ से घिरे गांव और कस्बों में भ्रमण करेंगे। जो लोग भी बीमार होंगे उनका मुफ्त में इलाज और दवाई दी जाएगी। बाढ़ पीड़ित जिलों के जिलाधिकारियों द्वारा अपने अपने जिले में इस प्रकार की आबादी को चिन्हित कर लिया गया है। साथ ही नौका औषधालय की तैयारी पूरी कर ली गई है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा बाढ़ पीड़ित जिलों को पहले ही निर्देश दे दिया गया था कि वह अपने जिले में नौका औषधालय के लिए नाव और नाविक उपलब्ध करा दे।
अगली बड़ी खबर, बिहार में बारहवीं और ग्रेजुएट युवाओं के लिए निकलेगी बम्पर वैकेंसी, बीएसएससी ने शुरू की दो परीक्षाओं की तैयारी। जी हां, बिहार में सरकारी नौकरी का इंतजार कर रहे युवाओं के लिए खुशखबरी है। प्रदेश में बड़े स्तर पर वैकेंसी निकलने वाली है। बिहार कर्मचारी चयन आयोग इस बहाली के लिए परीक्षा का आयोजन करेगा। इसकी तैयारी भी शुरू हो चुकी है। बीएसएससी दो प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन करने वाला है, जिसके लिए अभ्यर्थी से आवेदन मांगे जाएंगे। पहले द्वितीय इंटर स्तरीय परीक्षा और दूसरा तृतीय स्नातक स्तरीय परीक्षा की वैकेंसी एक साथ निकाली जाएगी। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बिहार में इंटर और स्नातक स्तर के योग्यता वाली दो वैकेंसी बीएसएससी निकालने की तैयारी कर रहा है। नगर विकास विभाग में इक्कीस सौ अट्ठासी पदों के लिए आवेदन भी आयोग के द्वारा मंगाए जा सकते हैं। प्रदेश के कई अलग अलग विभागों में इंटर स्तरीय सहायक लिपिक, आशु लिपिक, निम्न वर्गीय लिपिक, सहायक राजभाषा निदेशक के छब्बीस सौ उनचास पदों पर नियुक्ति आयोग के द्वारा की जाएगी। लॉकडाउन खत्म होने के बाद अब संस्थानों में कामकाज धीरे धीरे पटरी पर लौट रही है। इस महीने के अंत तक विज्ञापन जारी कर आवेदन मांगे जा सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार में 500 से भी कम संक्रमितों की पुष्टि, 5000 के नीचे आई एक्टिव केस की संख्या। जी हां, बिहार में लॉकडाउन की वजह से कोरोना संक्रमण के मामलों में लगातार गिरावट दर्ज की गई है। ताजा आंकड़ों की बात करें तो बिहार में नए कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या 500 से भी कम मिली है। वहीं दूसरी तरफ बिहार के एक्टिव केस की संख्या भी 5000 के नीचे जा चुकी है। बिहार स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक बिहार में पिछले 24 घंटे में 410 कोरोना मरीजों की पुष्टि हुई है। वहीं एक्टिव केस की संख्या अब तियालीस सौ उनसठ तक पहुंच गई है। जिलावार आंकड़ों की बात करें तो सबसे ज़्यादा मरीज पटना में पाए गए हैं, जिनकी संख्या संतावन है। इसके अलावा 21 जिले ऐसे हैं जिनमें 10 से भी कम संक्रमित की पुष्टि हो चुकी है। बड़ी खबर, बिहार में सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूर्ण प्रतिबंध और भी कई बड़े फैसले लिए गए। जी हां, बिहार सरकार ने एकल उपयोग वाले प्लास्टिक उत्पादों के निर्माण और आयात को राज्य में पूरी तरह से प्रतिबंधित कर दिया है। सिंगल यूज वाले प्लास्टिक का भंडार करने के साथ साथ इसकी बिक्री और उपयोग करने पर दंड के प्रावधान भी किए गए हैं। सरकार की यह व्यवस्था अधिसूचना जारी होने के 180 दिन बाद प्रभावी होगी। इस बीच सिंगल यूज प्लास्टिक का कारोबार करने वाले और निर्माण करने वाले कंपनियां अपने बकाया माल को निकाल सकेगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के अध्यक्षता में हुई राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। इसके अलावा और कई बड़े फैसले लिए गए हैं, जिसमें डॉक्टर स्वास्थ्य कर्मियों को एक महीने का अतिरिक्त वेतन मिलेगा। राज्य के विभिन्न स्वास्थ्य संस्थानों में परिवहन व्यवस्था दुरुस्त करने के लिए मंत्रिमंडल ने 250 एम्बुलेंस खरीदने का प्रस्ताव स्वीकृत किया है। और साथ ही मंत्रिमंडल ने भवन निर्माण विभाग के ग्रेड स्कोर के आधार पर संविदा पर नियोजित बयालीस सहायक अभियंताओं की संविदा अवधि एक वर्ष या फिर नियमित नियुक्ति होने तक के लिए विस्तारित की है।
अगली बड़ी खबर, पटना में कोरोना जांच के नाम पर फिर फर्जीवाड़ा, हजारों लोगों का मोबाइल नंबर निकला दस जीरो। बिहार में कोरोना जांच में फर्जीवाड़े का सिलसिला अभी भी जारी है। मेडिकल अफसर लगातार मनमानी पर अड़े हुए हैं। उन्होंने सारा काम डाटा ऑपरेटर पर छोड़ दिया है, जिससे फर्जी डाटा की फीडिंग हो रही है। ताज़ा मामला पटना के 1131 लोगों की कोरोना जांच के बाद उनके मोबाइल नंबर के आगे दस जीरो दर्ज करने का है। सिविल सर्जन के आदेश पर जांच में जो खुलासा हुआ है वह चौंकाने वाला है। डाटा ऑपरेटरों ने मोबाइल नंबर दर्ज करने के काम से पल्ला झाड़ने के लिए जांच कराने आए लोगों का मोबाइल नंबर ही गायब कर दिया है। जांच के बाद लापरवाही का बड़ा खेल सामने आया है, जिसमें मेडिकल अफसरों को चेतावनी देते हुए तीन डाटा ऑपरेटर को बर्खास्त कर दिया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब प्राइवेट बैंकों में भी जमा हो सकेंगे सरकारी चालान, जानिए क्या है शर्त। जी हाँ, राज्य सरकार ने लोगों की सुविधाओं को देखते हुए बैंकिंग से जुड़ा एक बड़ा निर्णय लिया है। इसके अंतर्गत अब सरकारी बैंकों के अलावा चुनिंदा निजी बैंक में भी सरकारी चालान या इस तरह का कोई भी शुल्क जमा किया जा सकता है। सभी निजी बैंक में यह सुविधा नहीं मिलेगी। इसमें सिर्फ उन्हीं निजी बैंकों में यह सुविधा शुरू की जाएगी जो रिजर्व बैंक से अधिसूचित है। अगली बड़ी खबर, बिहार पुलिस में तैनात ड्राइवरों की नौकरी खतरे में, एक महीने में नौकरी से निकालने का आदेश। जी हाँ, इस वक्त की एक बड़ी खबर पटना से सामने आ रही है। बिहार पुलिस मुख्यालय की ओर से एक बड़ा आदेश जारी किया गया है। पुलिस हेडक्वार्टर की ओर से जारी किए गए पत्र से बिहार पुलिस में संविदा पर बहाल ड्राइवरों को एक बड़ा झटका लगा है। डिपार्टमेंट ने कॉन्ट्रैक्ट पर बहाल ड्राइवरों का अनुबंध समाप्त करने का आदेश दिया है। आपको बता दें कि पुलिस मुख्यालय के इस बड़े फैसले से संविदा के आधार पर नियुक्त चालक सिपाहियों को झटका लगा है। पत्र में लिखा गया है कि किसी भी हालात में संविदा पर नियुक्त चालक सिपाहियों को जुलाई महीने के बाद कोई मानदेय नहीं दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बारिश से उत्तर बिहार में नदियां उफान पर, बगहा के दर्जन गांवों में घुसा बाढ़ का पानी, मधुबनी व समस्तीपुर में भी बढ़ा नदियों का जलस्तर। जी हां, पिछले 24 घंटे से लगातार हो रही बारिश से उत्तर बिहार की नदियां उफान मारने लगी है। हालांकि अभी गंगा, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती सहित सभी प्रमुख नदियां खतरे के निशान से नीचे है। वाल्मीकि बराज से मंगलवार की शाम में दो दशमलव चौंसठ लाख क्यूसेक पानी छोड़ा गया। इससे वाल्मीकि नगर से नौतन तक की नदी से सटे दियारावर्ती गांवों में पानी घुस गया है। वहीं कोसी नदी का डिस्चार्ज साठ हजार क्यूसेक रहा, जो सामान्य है। दूसरी तरफ उत्तर बिहार के जिलों के साथ ही नेपाल के तराई इलाकों में हो रही बारिश के कारण मुजफ्फरपुर में बागमती और बूढ़ी गंडक नदी के जलस्तर में तेजी से वृद्धि हो रही है। हालांकि जल स्तर अभी खतरे के निशान से काफी नीचे है, मगर औराई के कटौंडा में बागमती में पानी तेजी से बढ़ रहा है।
अगली बड़ी खबर, शाही लीची के बाद अब भागलपुरी जर्दालू का स्वाद चखेगा लंदन, विदेशों में बढ़ी बिहार की फलों की मांग। जी हाँ, राज्य ने कृषि उत्पादों के निर्यात के क्षेत्र में एक और बड़ा उपलब्धि हासिल कर ली है। मुजफ्फरपुर की शाही लीची की तरह भागलपुर का जर्दालू आम का स्वाद इंग्लैंड के लोग चखेंगे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने हरी झंडी दिखाकर जर्दालू आम को बिहार से लंदन के लिए रवाना किया। कृषि मंत्री ने बताया कि बिहार में जर्दालू आम का कुल उत्पादन दस हज़ार मीट्रिक टन है। इसकी बागवानी भागलपुर, बांका और मुंगेर में बड़े पैमाने पर हो रही है। मुख्य क्षेत्र भागलपुर है, यहाँ करीब 1200 हेक्टेयर में बाग है। और अंत की बड़ी खबर, बिहार में आज से अनलॉक टू नाइट कर्फ्यू में एक घंटे की ढील बढ़ी, दफ्तर और दुकानों के खुलने का समय भी बदला। जी हां, आज यानी बुधवार से राज्य में अनलॉक टू लागू किया जाएगा, जिसके बारे में दिशा निर्देश आपदा प्रबंधन समूह की बैठक में तय किए गए हैं। नए दिशा निर्देश के तहत जहां नाइट कर्फ्यू में एक घंटे की ढील दी गई है, वहां दुकानों और दफ्तरों के खुलने का समय भी बदला गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसकी घोषणा की है। नया दिशा निर्देश के मुताबिक अगले एक हफ्ते तक यानी 16 जून से 22 जून तक प्रतिबंधों में ढील देते हुए प्रदेश के सभी सरकारी और गैर सरकारी कार्यालय को पाँच बजे शाम तक खोला जा सकेगा। इसके साथ ही दुकानें और प्रतिष्ठान शाम छः बजे तक खोले जा सकेंगे। अब दुकानें सुबह छः से शाम पाँच बजे तक एक दिन बीच कर खोलने की इजाज़त है। इसके अलावा रात के एक घंटे की ढील दी गई है। अब शाम सात बजे की बजाय रात आठ बजे से सुबह पाँच बजे तक कर्फ्यू लागू रहेगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि अनलॉक टू में और किन चीज़ों में छूट मिलनी चाहिए। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं।